If cot theta, cot 2 theta is equals to 1 upon root 3, then the value of cot 3 theta is equal to, तो cot 2 theta की वैल्यू इन्होंने दे रखी है 1 upon root 3, cot 3 theta की वैल्यू फाइंड करनी है और ये जो थीटा है ये 0 और 90 डिग्री के बीच में है, मतलब 90 डिग्री से छोटा या उसके इक्वल है, 0 डिग्री से बड़ा या उसके इक्वल है। थीटा की वैल्यू 90 से बड़ी नहीं लेनी है और थीटा की वैल्यू 0 से छोटी भी नहीं हो सकती है। ओके, तो चलें शुरू करते हैं। तो इन्होंने cot 2 theta की वैल्यू 1 अपॉन रूट थ्री दे रखी है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो 1 अपॉन रूट थ्री होता है ना, ये कॉट 60 डिग्री की वैल्यू होती है। कॉट 60 डिग्री की वैल्यू 1 अपॉन रूट थ्री होती है। आ, इसके लिए आप टेबल लर्न कर लो अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो कि 1 अपॉन रूट थ्री की जगह कॉट 60 कैसे आया है। ओके, मैं डिस्क्रिप्शन में टेबल का लिंक दे दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके पूरे टेबल को देख सकते हो। और मैंने उसमें आ, उस टेबल को लर्न करने की ट्रिक भी बताई है, तो आप आसानी से 2 मिनट में या 5 मिनट में उस पूरे को तैयार कर सकते हो। फिर कुछ रिवीजन करते रहिएगा एक दिन के 2 दिन के गैप पे, तो पूरी तरह से टेबल तैयार हो जाएगा हमेशा के लिए, ठीक है ना। अच्छा जी, तो कॉट 60 डिग्री की वैल्यू 1 अपॉन रूट थ्री होती है, कॉट 30 डिग्री की वैल्यू √3 होती है, साइन 30 डिग्री की वैल्यू 1 अपॉन टू होती है। इस तरह की सारी वैल्यूज़ आपको टेबल में मिल जाएंगी। तो <clears throat> 1 अपॉन रूट थ्री की जगह मैंने कॉट 60 लिखा। अच्छा, 1 अपॉन रूट थ्री अगर आप टेबल में देखोगे ना, तो 1 अपॉन रूट थ्री टेन थर्टी की वैल्यू भी होती है। तो अब ये कैसे पता लगेगा कि 1 अपॉन रूट थ्री की जगह टेन थर्टी लिखें कि कॉट 60 लिखें? तो आप देखो लेफ्ट साइड में कॉट लिखा हुआ है, तो राइट में अगर कॉट ले लोगे ना तो आपके लिए आसान रहेगा। अगर आप टैन लो, ले लोगे तो you know फिर उससे आसानी नहीं होगी, फिर वो डिफ़िकल्टी बनी रहेगी। तो चलें 1 अपॉन रूट थ्री की जगह मैंने कॉट 60 लिखा। अब देखो यहाँ लिखा है cot 2 theta और यहाँ लिखा है कॉट 60। ओके, कॉट यहाँ भी है, कॉट यहाँ भी है, ये दोनों पार्ट्स आपस में इक्वल हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये जो 2 थीटा होगा ना, ये 60 डिग्री के इक्वल होगा, ठीक है ना। 2 थीटा इस 60 डिग्री के इक्वल होगा। तो अगर 2 थीटा 60 डिग्री के इक्वल है तो थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, 60 अपॉन टू, मतलब 30 डिग्री हो जाएगी। तो देखो इन्होंने बोला था थीटा 0 और 90 के बीच में रहना चाहिए, ज़ीरो के इक्वल या 90 के इक्वल भी हो सकता है। तो आप देखो थीटा इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, मतलब वो 90 और 0 के बीच में ही है। अब हमें फाइंड, फाइंड करना है cot 3 theta की वैल्यू। तो cot 3 theta का मतलब क्या हो जाएगा, कॉट लिखेंगे, 3 लिखेंगे और थीटा की जगह ये 30 लिख देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉट 90 डिग्री। और उसी टेबल से आप देख लेना कॉट 90 डिग्री की, डिग्री की वैल्यू होती है 0, ठीक है ना। I hope ये क्लियर है।